मैं दिनेश शर्मा फैसन स्टेडिज में आप लोगों का स्वागत है मैं आपको सबसे पहले प्लेन सीम बताने जा रहे हूं जब भी हम कोई काम करते हैं तो सीधी सिलाई लगाना लगाते हैं और वो भी आवशक है जब TAKK हम लोगों को सीधी सिलाई लगाने नहीं आ latitude और सिलाई के बारे में हमें नहीं पता चलेगा तो हम कुछ भी ही कालिए नहीं कर सकते करके इसलिए आए शिरू करते हैं जब हम सीधी सीम लगाते हैं तो हम क्या करते हैं कि यह हमारे पंज kg पंजे हैं तो पंजे की सीध रखते हैं अब देखिए मैंने न ये मेरा एक पैर है और इस पैर से एक पॉइंट जो है कपड़ा इधर छोड़ करके और मैं सिलाई लगाओगे आप लोग जब शुरू में जब सिलाई लगाओगे तो आपको सीधी सिलाई लगाने के लिए जो सिलाई लगाएं तो इस परकार से देखिए मैं सिंपल सिलाई आपको लगा के लिखा रहे हैं यह आप ध्यान से देखें यह मैंने एक पैर की सिलाई लगाई इसको हम एक पैर की सिलाई बोलते हैं यह हमारी सिंगल सिलाई है सिंगल सिलाई करने के बाद फिर हम जब डबल स सिलाई भी मैं आपको इसी में बता रही हूं करके अब ये देखिए इस पर कर बिलकुल इसी सीम के उपर हम दूसरी सिलाई लगाएंगे उसको हम बोलते हैं डबल सिलाई अब ये इस पर मैं जो है न करके दिखा रही हूं आपको बिलकुल उसी के उपर जब हम सिलाई यह देखीए, कि मैंने, शिम्पल सिलायी लगा दी और इसी के ऊपर मैंने दूसरी सिलायी जो लगाई है, तो डबल सिलायी होगई है, तो यह बढ़े सफाई से, इस हमारी जो पैर हैं इनके सीध बानते हैं इस से तो हम बिलकुल सीधी सिलाई लगाएंगे और जब आप शुरू शुरू में जब सिलाई लगाते हैं तो आप स्केल से भी निशान लगा करके सीधी सिलाई लगा सकते हैं आईए मैं आपको टॉप सीम बताते हूं कि टॉप सीम कैसे अब मैं आपको टॉप सीम बता रही हूं सिदी सिलाई आएगी अब देखना जड़ा है अब यह सिंगल सिलाई होने के बाद अब हम इसके किनारे पर इसके किनारे पर जो सिलाई लगाएंगे इस इसलाई को हम टोप सीम बोलते हैं कपड़े में मजबूत पी लाने के लिए और किनारे पर जो सिलाई लगाते हैं उससे क्या होते है कि धागे भी नहीं निकरते और कपड़ा भी जो है मजबूत हो जाते हैं और सुन्दर भी लगता है यह देखिए यह हमारे यह इस सीम को जो है हम टॉप सीम बोलें